जी हां आपे देख सकते हैं attitude hold face भी बहुत ही आसानी से lander face ने पार कर लिया है और अब fine breaking की शुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं कि lander की उचाई लगभग 5.6 km है जो कि इस face के उपरांत लगभग लगभग 800 meter हो जाएगी we can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally and we are currently in the midst of the fine breaking phase which is going to continue for three minutes and the altitude is going to be reduced to nearly 800 meters at the end of this phase जी हाँ, जैसा की आरुसी जी ने बताया कि लगभग 3 minute के उपरां lander की height लगभग 800 meter vertically होगी और यहाँ पे lander की horizontal velocity, vertical velocity, even downrange भी लगभग लगभग सुनने होगा we can see the visual of the lander module and we can see that the downrange traveled is nearly 831 kilometers जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं की lander की उचाई अब चंद्रमा के सता से लगभग 3 km से कम हो चुकी है we are very close to the moon's surface, nearly 2.6 kilometers as we can see जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं की lander की उचाई लगभग लगभग एक किलो मेटर के आस पास है we are nearing the final phase of the power descent which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase जी हाँ, अभी हम फाइन ब्रेकिंग वेस के एकदम करीब आ चुके हाँ आप तालियों के गड़गड़हट से सुन सकते हैं की हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पूरवक हासिल कर लिया है और अभी हम वर्टिकल डिसेंट फेस में आ चुके हैं की सुरुआत भी बहुत ही अच्छे डंग से हो चुकी है lot of applause indicates that till now the performance has been nominal we are in the vertical descent phase one the altitude is being brought down from 800 meters and we are nearing and approaching the lunar surface जी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं की लैंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लैंडिंग साइट के जस्ट उपर है और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आस-पास है इस इस स्थेस के दौरान लगभग 150 मीटर के उचाई पे पहुचने के बाद लैंडर अगें लगभग 20 से 22 से के लिए होरिंग करेगा We are above the landing site, the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lander module has begun it's descent towards the landing site जी हाँ अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पत्निर्धारित किया गया है लेंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सताप से आप यह जो आप इस ताली ओ के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं जो के सेकेंड हारी पेस के कम्प्लीट होने के बाद इन सारे बैग्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ अगर थिर से ध्यान से देखें तो आल्टी तुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगभग लगभग 135 मीटर की उचाई पे हैं अभी है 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 देख सकते हैं की लैंडर की उचाई लगभग 65 मीटर के आसपास बची हुई है करेंटल यूट जो एंजिन्स आथ नाव बिंग लेग्टी वर्टिकल अर्ज जा रहा है और हम अब लगभग 50 मीटर कुछ से भी कम आ चुके हैं। कर दो हैं। कर दो कि बार्टम अलोल्य थे लिए ऑ्लोड़िक लिए ट्रया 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 हुए यह एर कॉ झाल झाल